Good morning and you are watching Jagriti online learning app. बच्चों, अपने लास्ट जो प्रीवियस क्लास ट्वेल्थ के अंदर अपन ने जो टॉपिक कंप्लीट करे थे वो थे फिनॉल। फिनॉल की प्रिपरेशन अपन ने कर ली थी। इसके अलावा इसके नॉमेनक्लेचर अपन ने कल कर लिए थे। आज जो अपन नेक्स्ट क्लास में जो स्टार्ट कर रहे हैं वो है इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़। पहले अब उससे पहले अपन फिजिकल प्रॉपर्टीज़ करेंगे। किसका करेंगे? फिनॉल का। तो टॉपिक का नाम लिख देते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज़। फिजिकल प्रॉपर्टीज़। देखो, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ करने से पहले आपको अपन बताते हैं कि फिनॉल की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ का मतलब क्या होता है। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ इसका मतलब आपको वो कैसा कलर होगा, कैसा इसमें स्मेल आएगा, किसमें सॉल्यूबल है, इनसॉल्यूबल है, या कैसा कलर दिखेगा, ये सारी चीज़ें फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में आती है। इसमें कोई भी केमिकल रिएक्शंस वगैरह नहीं आती है। तो आपको फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के कुछ पॉइंट है वो अपन यहाँ बताएंगे आपको और वो बताएंगे। तो फिनॉल को अपन स्मेल से ही मालूम चल जाता है। फर्स्ट पॉइंट तो ये हो जाएगा, phenol is phenol is phenol is colourless colourless crystalline solid solid with characteristics odour odour. Phenol की जो स्मेल है उस फिनॉल की स्मेल से ही अपन को मालूम चल जाएगा यहाँ फिनॉल का जो क्लीनिंग में अपन यूज करते हैं, फिनॉल जनरली यूज करते हैं, तो अपन को यूँ देखते ही मालूम चल जाएगा कि हाँ इसमें फिनॉल की स्मेल आ रही है। तो फिनॉलिक स्मेल अलग आती है। करेक्टरिस्टिक्स ऑर्डर का मतलब उसको फिनॉलिक ऑर्डर भी बोल सकते हैं। तो फिनॉल में एक करेक्टरिस्टिक्स ऑर्डर होती है और ये कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं जनरली, ठीक है ना। सेकंड पॉइंट है melting point of phenol is, melting point of phenol is, phenol is 41 degree Celsius and boiling point, boiling point of phenol is, of phenol is 182 degree Celsius. तो ये मेल्टिंग पॉइंट और ये बॉइलिंग पॉइंट होता है इनका। 41 डिग्री सेल्सियस पे ये मेल्ट होता है और 182 डिग्री सेल्सियस पे ये बॉइलिंग, इसके अंदर बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। फिनॉल का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट के बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। इसका मतलब कि इसके अंदर कुछ ना कुछ ऐसा बॉन्डिंग है जो इसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट को इंक्रीज कर रहा है। तो अपन इसमें लिख सकते हैं in phenol, In phenol intermolecular, intermolecular hydrogen bond is present, hydrogen bond is present. Due to this bond, due to this bond boiling point, boiling point of phenol is high, boiling point of phenol is high. इसका रीज़न अपन यही लिखेंगे क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट क्यों हाई होता है, क्योंकि इसके अंदर इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। और वो इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसे होती है ये भी अपन समझा देते हैं। ये मान लो फिनॉल का मॉलिक्यूल है, बेंजीन के ऊपर कौन सा ग्रुप आता है, ओ एच, ये फिनॉल है। अब यहाँ पे भी अपन क्या लिखेंगे, फिनॉल ओ एच, और आगे भी क्या लिखेंगे अपन, फिनॉल। तो अब अपन बॉन्डिंग बता रहे हैं, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसे होती है, कैसे होता है इसमें। तो दो ऑक्सीजन हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के बीच में कौन आ गया, हाइड्रोजन, तो ये इससे कनेक्ट हो गया। डॉटेड लाइन जो है ये रिप्रेजेंट कर रही है यहाँ हाइड्रोजन बॉन्ड को, और ये भी हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है। तो ये इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग अगर किसी में होगा तो उसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट वैसे ही हाई हो जाता है। तो इसमें इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के बेस पे अपन बताएँगे इनका कौन सा पॉइंट हाई होता है, बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है। तो ये बॉइलिंग पॉइंट इसके ऊपर डिपेंड करता है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट यूज कर सकते हैं, phenol is used as a antiseptic. Phenol is used as antiseptic and disinfectant and disinfectant. Disinfectant का मतलब होता है कि भाई आपको कहीं पे भी इनएनिमेट चीज़ होती है, इनएनिमेट का मतलब है नॉन लिविंग थिंग्स जो होता है, जैसे टेबल फर्श वगैरह ये जो होती है नॉन लिविंग थिंग्स है, इन पे अगर आप फिनॉल का यूज़ करेंगे तो उसको अपन क्या बोलते हैं, डिसइनफेक्टेंट। बैक्टीरिया जर्म्स या इनको किल करने के लिए इनका यूज़ कर सकते हैं। एंटीसेप्टिक का वर्ड है आपको मो-, मोबाइल चीज़ का मतलब जो लिविंग चीज़ है या लिविंग थिंग्स जो होती है उस पे अगर आप यूज़ करोगे उसको अपन बोलते हैं एंटीसेप्टिक। लिविंग टिश्यू पे अगर अपन कोई चीज़ लगाते हैं बैक्टीरिया किल करने के लिए तो वो तो एंटीसेप्टिक है, लेकिन नॉन लिविंग थिंग्स पे अगर कोई चीज़ यूज़ करते हैं तो वो है डिसइनफेक्टेंट। दोनों के फॉर्म में इसको यूज़ कर सकते हैं। कम क्वांटिटी में या कम कंसंट्रेशन इसकी हो जाएगी एंटीसेप्टिक, लेकिन हाई कंसंट्रेशन जो होगी वो कौन सी होगी, डिसइनफेक्टेंट। तो फिनॉल को इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट इसमें लिख सकते हैं, phenol is partially soluble in water.
Phenol is partially soluble in water, soluble in water but completely soluble in ether and alcohol, soluble in organic solvent, organic solvent, ether and alcohol. ये फिनॉल के बारे में अगला पॉइंट अपन ने बताया कि ये पार्शियली सॉल्यूबल है। पार्शियली सॉल्यूबल का मतलब है पूरा पानी में नहीं घुलेगा, और पूरा पानी में नहीं घुलेगा लेकिन थोड़ी बहुत भी सॉल्युबिलिटी जो आएगी वो किसके कारण आएगी, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण आएगी। तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड कैसे बनता है इसको अपन यहाँ समझा देते हैं। हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन कैसे वाटर के साथ होता है। ये मान लो फिनॉल है, मान लो क्या ये एक्चुअल में ही है फिनॉल, ये फिनॉल है और फिनॉल जो है आगे वाटर मॉलिक्यूल के साथ इस तरीके से ऐड हो जाएगा। ये वाटर का मॉलिक्यूल है, फिर वापस क्या आ जाएगा यहाँ पे फिनॉल बेंजीन के ऊपर OH, तो यहाँ पे वापस हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है। तो वाटर के मॉलिक्यूल के साथ में इनकी क्या हो रही है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है। और इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग के बेस पे अपन लिख सकते हैं फिनॉल के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है लेकिन पार्शियली सॉल्यूबल है। पार्शियली इसलिए भी सॉल्यूबल है क्योंकि यहाँ एक बड़ा ग्रुप जो है, ये वाला जो ग्रुप है अपन फिनॉल में बोलते हैं, ये बल्कि ग्रुप बड़ा ग्रुप है, ये इनका हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है। वाटर में ये मिक्स नहीं होता है, इसको कौन सा नेचर बोलते हैं, हाइड्रोफोबिक। और वाटर में अगर ये मिक्स नहीं होता बड़ा ग्रुप, लेकिन OH जो है वो कौन सा हाइड्रोफिलिक, तो इसके कारण इसमें पार्शियली सॉल्युबिलिटी आएगी। अदरवाइज फिनॉल जो है वो इनसॉल्युबल भी हो सकता है। अगर ये OH बॉन्ड नहीं होता, हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होता, तो फिनॉल क्या हो सकता है, इनसॉल्युबल भी होता है। एक और फिनॉल का नेचर है, ये पॉइजनस इन नेचर है। अगर किसी स्किन पे या कहीं पे भी ये गिर जाए प्योर फिनॉल तो वहाँ पे फफोला वगैरह हो सकता है। तो ये किसकी तरह बिहेव कर सकता है, as a poisonous in nature. तो ये चार पांच पॉइंट अपन ने बताए हैं फिनॉल के बारे में, वापस एक बार देख लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट था फिनॉल जो है एक रूम टेम्परेचर पे कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है विथ करेक्टरिस्टिक्स फिनोलिक ऑर्डर होती है। इसकी स्मेल से मालूम चल जाता है फिनॉल है। इसका मेल्टिंग पॉइंट 41 डिग्री सेल्सियस है और बॉइलिंग पॉइंट 182 डिग्री सेल्सियस है। इसके बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। इसका मतलब इसके अंदर कौन सा बॉन्डिंग है, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग जिस मॉलिक्यूल में बनता है उसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट यूँ ही क्या होता है, ज़्यादा ही होता है। तो फिनॉल में इस टाइप से इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये बनेगी।
और फिनॉल को एज ए अपन एंटीसेप्टिक और डिसइनफेक्टेंट का यूज़ ले सकते हैं, लेकिन प्योर फिनॉल अगर स्किन पे लग जाए तो वहाँ पे अपन कहते हैं स्किन ख़राब हो जाएगी, स्किन में घाव हो सकता है, फफोला पड़ सकता है, ये चीज़ हो सकता है। तो फिनॉल को अपन ध्यान से यूज़ करना है, फिनॉल को डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते स्किन के ऊपर। फिनॉल एंटीसेप्टिक डिसइनफेक्टेंट है, ये पार्शियली सॉल्यूबल इन वाटर। और पार्शियली सॉल्यूबल क्यों है? क्योंकि वाटर के साथ ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है, लेकिन कम्प्लीटली बॉन्ड नहीं बना पाता, और ये इसमें बड़ा ग्रुप जो होता है वो हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है, इसलिए ये फिनॉल जो है जनरली ये कम सॉल्यूबल है और एज ए ये एंटीसेप्टिक की तरह बिहेव कर सकता है फिनॉल। और अगर ये पड़ा पड़ा ही क्या हो जाता है, फिनॉल ऑक्सीडाइज हो जाता है। ऑक्सीडाइज का मतलब है अगर अपन वाइट क्रिस्टलाइन फिनॉल जो है उसको पड़ा रखेंगे लंबे टाइम तक, तो लंबे टाइम बाद में वो फिनॉल का कलर जो है वो पिंक हो जाएगा, फिर डार्क ब्राउन हो जाएगा। तो ये कलर जो है वो ऑक्सीडेशन के कारण होता है। तो after the long time phenol turns pink colour liquid और solid in the presence of air. Six point है इसका, लिख देते हैं ये भी। In the presence of air phenol turns pink color liquid, pink color liquid. तो फिनॉल जो है पिंक कलर के लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है लंबे टाइम बाद में। अगर फिनॉल को एयर की प्रेजेंस में अपन रखें तो फिनॉल का ये कलर जो है वो चेंज हो जाता है। ये सारी प्रॉपर्टीज जो है वो अपन ने कौन सी प्रॉपर्टीज कराई है, फिनॉल की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को कंप्लीट कर दिया है। अब अपन करेंगे जो फिनॉल की केमिकल प्रॉपर्टीज़। तो टॉपिक पे आते हैं, नए पेज से स्टार्ट करते हैं इसको। Chemical properties of phenol, chemical properties of phenol. अगर फिनॉल का अपन स्ट्रक्चर देखें तो यहाँ स्ट्रक्चर देखो फिनॉल का, ये वाला बेंजीन के ऊपर OH। तो फिनॉल में तीन टाइप की रिएक्शंस पॉसिबल हैं। एक तो वो वाली रिएक्शन जिसमें OH ग्रुप, अ, यूज लेते हैं अपन, या OH ग्रुप की रिएक्शंस जो है वो बोलेंगे। तो फर्स्ट ए टाइप की रिएक्शंस कौन सी है, hydroxyl group reaction, hydroxyl group reaction.
सेकंड बी पार्ट में अपन वो पढ़ेंगे जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, जहाँ पे बेंजीन की रिएक्शंस होती है, तो अपन लिखेंगे reactions of benzene ring, reactions of benzene ring, ये वाली सेकंड पार्ट आ जाएगा। और सी पार्ट इसकी कंडेंसेशन कुछ रिएक्शंस है जिसमें बड़े-बड़े ग्रुप ऐड होते हैं और छोटा सा मॉलिक्यूल रिमूव होता है। तो सी पार्ट में क्या लिखेंगे अपन, कंडेंसेशन रिएक्शंस, कंडेंसेशन रिएक्शन। तो ये तीन टाइप की रिएक्शंस है, इसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप की रिएक्शंस है, सेकंड पार्ट आएगा बेंजीन रिंग की रिएक्शन है, और थर्ड पार्ट आएगा आपने कंडेंसेशन रिएक्शंस है। उसमें भी फर्स्ट जो पार्ट आएगा अपना ओ एच ग्रुप रिएक्शंस अपन स्टार्ट करते हैं। तो रिएक्शंस ऑफ ओ एच ग्रुप या ओ एच ग्रुप की रिएक्शंस है, उसी में ही पहला टॉपिक अपन पढ़ेंगे एसिडिक नेचर, ये इम्पोर्टेंट है, एसिडिक नेचर ऑफ फिनॉल। तो एसिडिक नेचर क्या होता है, कैसे ये एसिडिक करेक्टर शो करता है फिनॉल, और इसका नेचर अपन क्यों बताएँगे कैसे होता है, ये सारी चीज़ें अपन इसमें करते हैं, फिनॉल का एसिडिक करेक्टर या एसिडिक नेचर। तो यहाँ पर अपन फिनॉल का एसिडिक करेक्टर बताते हैं। देखो फिनॉल एसिडिक क्यों है, क्योंकि फिनॉल के पास में यहाँ ओ एच ग्रुप है। फिनॉल वैसे एसिडिक होता है और होने का रीज़न क्या है, ये यहाँ से कौन सा आयन रिलीज करेगा, H plus ion. और अपन कहते हैं जो H plus ion देता है, रिलीज करता है, वो उसका कौन सा करेक्टर शो होगा यहाँ पे, एसिडिक करेक्टर। और एसिडिक करेक्टर में फिनॉल अगर H plus ion easily lose कर देगा तो एसिडिक करेक्टर शो करता है। अब फिनॉल का एसिडिक करेक्टर से अपन को रिएक्शन से कैसे मालूम चलेगा कि ये वास्तव में फिनॉल एसिडिक करेक्टर शो करता है, तो अपन कुछ रिएक्शन शो करेंगे यहाँ पे फिनॉल की। ये फिनॉल है अपना, बेंजीन के ऊपर कौन सा ग्रुप लगा दिया, ओ एच, इसके मैंने दो मॉलिक्यूल ले लिए। और यही अगर एक्टिव मेटल्स मैंने सोडियम लिया टू एन ए, तो सोडियम के साथ फिनॉल रिएक्ट करेगा, ये H को यहाँ से डिस्प्लेस कर देगा और H की जगह यहाँ पर क्या आ जाएगा, Na। तो यहाँ ओ एन ए आ गया, दो मॉलिक्यूल बन गए और साथ में कौन सी गैस रिलीज हुई है यहाँ से, एच टू गैस। तो कोई भी active metals like sodium, potassium, aluminium, zinc वगैरह होते हैं, उनके साथ में अगर ये फिनॉल का जो H plus ion जो है वो रिलीज करता है तो वो उसका कौन सा करेक्टर शो करता है यहाँ पे, एसिडिक करेक्टर। इससे अपन को मालूम चल जाएगा वास्तव में फिनॉल जो है हाइड्रोजन गैस अगर रिलीज करता है तो वो कौन सा करेक्टर शो करता है, एसिडिक करेक्टर। ये अपन ने नाम लिख लिया इसका फिनॉल है। फिनॉल के बाद में ये जो बनेगा इसको अपन नाम देते हैं sodium phenoxide, sodium फिनॉक्साइड। तो ये सोडियम फिनॉक्साइड बन गया। अब यही जो रिएक्शंस है, मान लो फिनॉल अगर एसिडिक है तो वो बेस से भी रिएक्ट कर सकता है। तो ये फिनॉल ले लिया और यहाँ पर कौन सा ग्रुप लगाया मैंने, OH, और इसी की रिएक्शन किसके साथ में करनी है, NaOH के साथ। और NaOH के साथ अगर करेंगे तो यहाँ से कौन सा आयन निकला, H, और वो इसको लेके भाग गया OH को। तो H और OH मिलके क्या बना देंगे, H2O। लेकिन बेंजीन के ऊपर कौन सा ग्रुप आ जाएगा अब, ONA। अगर ये फिनॉल शो करता है ONA plus H2O release हो गया, तो इसका मतलब ये कौन सा करेक्टर शो करेगा, एसिडिक करेक्टर, <clears throat> और यहाँ सोडियम फिनॉक्साइड बन गया। तो दोनों ही रिएक्शन में अपन ने देखा अगर एक्टिव मेटल्स के साथ फिनॉल की रिएक्शंस होती है तो हाइड्रोजन गैस एलिमिनेट होता है, और अगर बेस के साथ रिएक्शंस होती है तो यहाँ पर अपन कौन सा सोडियम फिनॉक्साइड और वाटर मॉलिक्यूल रिमूव होता है। ये phenol generally weak acidic character show करता है, बाकी जाले बाकी जो एसिड्स होते हैं उनसे इसका एसिडिक नेचर थोड़ा सा क्या होता है, कम होता है, लेकिन फिर भी अपन कह सकते हैं फिनॉल एसिडिक करेक्टर शो करता है। अब फिनॉल क्यों एसिडिक करेक्टर शो करेगा, इसका रीज़न अपन बताएँगे, इसके कुछ पॉइंट बताएँगे ताकि अपन को समझ में आए फिनॉल का एसिडिक नेचर क्यों होता है। तो अपन को समझने के लिए सबसे पहले अपन फिनॉल के स्ट्रक्चर पे आते हैं, नए पेज से कर लेते हैं। फिनॉल के स्ट्रक्चर पे आते हैं। ये जनरली फिनॉल का स्ट्रक्चर, ये फिनॉल का स्ट्रक्चर, फिनॉल में बेंजीन के ऊपर OH ग्रुप और ये दो लोन पेयर, ये फिनॉल का स्ट्रक्चर। अब फिनॉल में अगर अपन देखें O और H में किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो अपन कहते हैं ऑक्सीजन की ज़्यादा है। ऑक्सीजन O और H के जो शेयरिंग इलेक्ट्रॉन को ऑक्सीजन अपने पास खींच लेगा, खींचते ही यहाँ से कौन सा आयन रिलीज हो गया, H plus ion. तो फिनॉल के एसिडिक करेक्टर शो करने के अपने पास दो रीज़न है, दोनों रीज़न अपन बताते हैं यहाँ पे। जब फिनॉल अपन कहते हैं लोन पेयर है, सिंगल है और डबल बॉन्ड है, तो इसमें एक रेजोनेंस भी होगा। रेजोनेंस कैसे होगा ये अपन समझाते हैं यहाँ पे। जब भी कंडीशंस है रेजोनेंस के लिए, कुछ कंडीशंस अपन को याद रखनी है। रेजोनेंस काफ़ी जगह काम आएगा, एक जगह आपको पढ़ने से पूरा समझ में नहीं आएगा, लेकिन काफ़ी जगह रेजोनेंस आएगा। तो उसकी कुछ बेसिक चीज़ मैं यहाँ समझा देता हूँ ताकि कभी भी कहीं रेजोनेंस आए तो उसको आप इजीली समझ पाओ। तो जब भी ये कंडीशंस आए लोन पेयर सिंगल और डबल या double single double, positive single double या नेगेटिव सिंगल डबल, ये अगर कहीं कंडीशंस अपन को मिलती है तो उसमें अपन को रेजोनेंस मिलेगा। और रेजोनेंस मिलेगा इसके अलावा यहाँ फिनॉल के अंदर जो रेजोनेंस है इसमें इलेक्ट्रॉन्स जो है ऑक्सीजन पे जो दो लोन पेयर है वो यहाँ से मूव करके बेंजीन रिंग में एंटर करेंगे। जैसे क्लोरोबेंजीन में अपन ने रेजोनेंस बताया था वैसे ही फिनॉल का रेजोनेंस है। और फिनॉल का जो रेजोनेंस का इफेक्ट है वो कौन सा इफेक्ट है, plus R effect. Plus R का मतलब है रिंग रिंग के अंदर इलेक्ट्रॉन एंटर्ड करेंगे तो प्लस are, और यहीं से रिंग के इलेक्ट्रॉन अगर बाहर निकल जाते हैं यहाँ से तो वो माइनस are होता है। तो इसमें प्लस आर इफेक्ट होगा और प्लस आर इफेक्ट में ये जो लोन पेयर है ये यहाँ से रिंग के अंदर जाएँगे और यहाँ रेजोनेंस करेंगे। अब रेजोनेंस में lone pair single double bond condition तो आ गई, और ये कंडीशन जो है अपन यहाँ बताएँगे कि कैसे इसमें करना है। ये लोन पेयर क्या करेगा यहाँ से, ये, ये जो कंडीशंस होती है उसको कॉन्जुगेशंस की कंडीशंस बोलते हैं। कॉन्जुगेशंस, कॉन्जुगेशन का मतलब है ये अल्टरनेट कंडीशंस अगर जहाँ पे भी मिलेगी आपको उसमें रेजोनेंस करना है। अब ये लोन पेयर, ये वर्ड हटा देते हैं कॉन्जुगेशंस, नहीं तो फिनॉल का रेजोनेंस रह जाएगा पीछे। ये लोन पेयर यहाँ गया क्योंकि और तो कहीं जाने की जगह बाहर तो जा नहीं सकता, रिंग के अंदर ही इलेक्ट्रॉन घूमते हैं तो अपन कहेंगे रिंग के अंदर ही इनको डालेंगे। तो ये लोन पेयर यहाँ गया, डबल बॉन्ड बनाएगा। अगर डबल बॉन्ड यहाँ बना, फिर डबल बॉन्ड यहाँ पड़ा है और एक सिंगल बॉन्ड, तो कार्बन की इतनी वैलेंसी पॉसिबल नहीं है। कार्बन की मैक्सिमम वैलेंसी होती है फोर, तो उसको कंप्लीट करने के लिए अपन इसके पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को तोड़ेंगे और इनको यहाँ लेके आ जाएँगे। कुल मिला के फर्स्ट कंडीशन अगर आपको रेजोनेंस की आती है तो बाकी रेजोनेंस आपके लिए बिल्कुल ईजी है। अगर फर्स्ट कंडीशन में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है इसका मतलब वो बाकी वाली प्रॉब्लम्स आएगी। तो ये लोन पेयर यहाँ से यहाँ गया, डबल बॉन्ड बनाएगा, ओ और सी के बीच में कार्बन और इसके बीच में डबल बॉन्ड बना दिया ऑक्सीजन ने, और यहाँ एक लोन पेयर अभी भी पड़ा है। देखो दो लोन पेयर थे, एक पड़ा है, और जिसने इलेक्ट्रॉन दिया, इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन ने अपना दिया तो उस पर पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो वहाँ से चला गया, अब चला गया तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज छोड़ गया, और ये इलेक्ट्रॉन्स जो है अब इस कार्बन पे आ गए, तो यहाँ अपन क्या लिखेंगे, नेगेटिव चार्ज। कुल मिला के इनका चार्ज सेपरेशन हो गया है, चार्ज दो पार्ट में टूट गए। पहले कोई चार्ज नहीं था, लेकिन अब रेजोनेंस के कारण यहाँ एक ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज और इस कार्बन पे नेगेटिव चार्ज, अभी भी इस पे क्या लगा हुआ है, एच लगा हुआ है। तो ये फर्स्ट कंडीशन अपन को कंप्लीट समझ में आनी चाहिए। फर्स्ट कंडीशन के बाद में रेजोनेंस बिल्कुल ईजी है।
फिर आपको क्या करना है, अल्टरनेट घुमाना ही है, नेगेटिव यहाँ जाएगा, डबल बॉन्ड बनाएगा तो ये डबल बॉन्ड और आगे शिफ्ट हो जाएगा। तो अगली कंडीशंस में ये हो जाएगा कि यहाँ नीचे नेगेटिव आ जाएगा और यहाँ डबल बॉन्ड आएगा, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ ओ और एच और इस पे पॉजिटिव और ये लोन पेयर। अब ये वाले जो है ये वापस आगे मूव करेंगे और ये और आगे मूव करेंगे, तो कंडीशंस में यहीं पे वापस आगे चल जाएगा, ये यहाँ से ये गया, यहाँ नेगेटिव आ जाएगा। अब नेगेटिव यहाँ आएगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहाँ इस कार्बन पे शिफ्ट हो गए और यहाँ इनके पास डबल बॉन्ड था ही, ओ पे लोन पेयर तो पड़ा है, एक पॉजिटिव चार्ज और एक एच। और लास्ट कंडीशन क्या होगी, वही फर्स्ट वाली, वापस लोन पेयर यहाँ आएगा, मतलब नेगेटिव चार्ज यहाँ बॉन्ड बनाने आ जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन वापस घूम घुमा के घर पे आ जाएँगे, कुल मिला के घूम घुमा के वापस आ जाएँगे अपनी वही पोजीशन पे, लेकिन रिंग के अंदर डबल बॉन्ड की पोजीशन सब जगह चेंज हुई है। हल्का सा ध्यान देना आपको, इसमें हल्का सा चेंज हुआ है। पहले डबल बॉन्ड इन दोनों के बीच में था, लेकिन अब इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड नहीं है, तो ये चेंजेज हल्का सा हुआ है। लेकिन आपको अगर फर्स्ट स्ट्रक्चर बनाना आता है तो बाकी वाले तीनों स्ट्रक्चर बिल्कुल सिंपल है। एक बार यहाँ ऑर्थो पे, फिर पैरा पे आया, फिर वापस ऑर्थो पे चला गया, और तीनों में पॉजिटिव चार्ज लगाना है और डबल बॉन्ड भी लगाना है। तो ये जो है देखो, अब ये अपन बताते हैं इसका एसिडिक करेक्टर क्यों होता है। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आया और इलेक्ट्रॉन्स यहाँ रिवॉल्व कर रहे हैं, घूम रहे हैं, तो ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हुई, तो ओ और एच का जो बॉन्ड है ये हल्का सा पोलराइज होगा। पोलराइज होने का मतलब है कि इनमें इलेक्ट्रॉन का शिफ्टिंग होगा, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच के इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की तरफ जाना चाहेंगे। तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएँगे, हाइड्रोजन H plus ion के फॉर्म में रिमूव हो जाएगा, रिलीज कर देगा H plus ion, जो इसका एसिडिक करेक्टर शो करता है। तो एसिडिक करेक्टर शो करने के लिए अपन इसके अंदर कुछ लैंग्वेज भी लिखेंगे, कुछ लैंग्वेज इस तरह के लिखेंगे। टॉपिक का नाम इस पे मालूम होना चाहिए, कौन सा करेक्टर शो कर रहे हैं, एसिडिक करेक्टर्स। और एसिडिक करेक्टर की लैंग्वेज क्या लिखेंगे, due to the lane, due to presence of, presence of lone pair on oxygen atom, oxygen atom डीलोकलाइजेशन या conjugation, conjugation are found, found and lone pair delocalize in benzene ring, benzene ring due to resonance. तो रेजोनेंस में ये लोन पेयर अंदर चला गया। अब यहाँ अपन बताएंगे in the resonating structure, in the resonating structure oxygen bears, oxygen bears positive charge, charge, so the bond between the bond of O dash H is polarized, polarized and electron move towards oxygen atom, oxygen atom that release, release H plus ion. तो ये लैंग्वेज जो है इसी रेजोनेंस के ऊपर बेस्ड है। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में यूँ तो ओ और एच में ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, लेकिन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में ये लोन पेयर रिंग के अंदर जाएंगे और यहाँ ऑक्सीजन पे क्या छोड़ देंगे, पॉजिटिव चार्ज, और पॉजिटिव चार्ज से ओ और एच का बॉन्ड जो है वो पोलराइज हो जाएगा और ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का इलेक्ट्रॉन प्लस की तरफ जाना चाहेगा, और प्लस की तरफ अगर जाता है तो यहाँ इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के बाद में ये कौन सा आयन को रिलीज करेगा, H plus ion, और जो H plus ion देता है उसको अपन एसिड बोलते हैं। तो ये इसका एसिडिक करेक्टर यहाँ अपन ने बताया कि क्यों ये फिनॉल एसिडिक करेक्टर शो करता है, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से मालूम है। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि भाई यहाँ ऑक्सीजन जो नेगेटिव चार्ज आ रहा है ये ऑर्थो पे भी आ रहा है और पैरा पे भी आ रहा है। आगे कहीं पे भी अपन बताएंगे रिएक्शंस में तो ऑर्थो और पैरा पे क्यों अटैक होता है इनका, तो इसको समझने के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि भाई यहाँ आपको ऑक्सीजन का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है ये फिनॉल का। इसमें ऑर्थो और पैरा पे क्या आ रहा है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ रहा है। तो नेगेटिव का मतलब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ऑर्थो और पैरा पे ज़्यादा आ रही है। तो ये इसकी लैंग्वेज है, एच प्लस आयन क्यों रिलीज करता है। दूसरा एक और रीज़न है, यहाँ जो कार्बन जो है इस पे अपन कह रहे हैं इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी टू। जो ओ एच से जो अटैच कार्बन है उसका हाइब्रिडाइजेशन सारे कार्बन का एस पी टू ही है, और एस पी टू वाले कार्बन के हाइब्रिडाइजेशन वाले कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, ज़्यादा। तो ये इलेक्ट्रॉन्स जो है वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे और कौन से आयन को इजीली यहाँ से रिलीज करेंगे, एच प्लस आयन को। अब अपन कहते हैं फिनॉल अगर एच प्लस आयन देता है तो कौन सा आयन बनता है, फिनॉक्साइड आयन। इसको भी अपन थोड़ा सा समझा देते हैं। फिनॉल और फिनॉक्साइड में डिफरेंस क्या है और फिनॉक्साइड आयन क्यों ज़्यादा स्टेबल है या क्यों कम स्टेबल है, इसका रीज़न भी अपन बताएँगे यहाँ पे। ये ए पॉइंट लिख देते हैं, अब ये बी पॉइंट यहाँ पे अपन समझा रहे हैं, नया पॉइंट है। ये फिनॉल है और फिनॉल अगर H plus ion release करेगा, एसिडिक है तो कौन सा आयन रिलीज करेगा, एच प्लस आयन। और फिनॉल अगर H plus ion release करेगा तो अपन कहेंगे ये आयन पे कौन सा चार्ज आया, नेगेटिव, और बाकी के दो लोन पेयर है जो है ही है, और कौन सा आयन यहाँ से रिलीज हो गया, एच प्लस आयन रिलीज हो गया। तो H plus ion निकलने के बाद में ये जो आयन बना हुआ है इसको अपन नाम देते हैं फिनॉक्साइड, फिनॉक्साइड। और ये फिनॉक्साइड आयन ज़्यादा स्टेबल है या कम स्टेबल है फिनॉल से, ये अपन अभी समझाएँगे इस टॉपिक के अंदर ही। फिर क्वेश्चन आ सकता है phenol and phenoxide which is more stable and why, तो इसका रीज़न भी अपन को लिखना पड़ेगा, या ये एसिडिक करेक्टर में भी ये दोनों रीज़न अपन को बताने पड़ेंगे। एक तो फिनॉल का रेजोनेंस बना के समझाना पड़ेगा और क्यों ये H plus ion easily release करेगा ये भी समझाना पड़ेगा। अब फिनॉक्साइड आयन ज़्यादा स्टेबल क्यों हुआ फिनॉल से, ये अपन समझा रहे हैं। और इसमें भी रेजोनेंस होगा, नेगेटिव का मतलब ही दो इलेक्ट्रॉन हो गए, ये अपने इलेक्ट्रॉन तो लेके नहीं जाएगा हाइड्रोजन, तो H positive निकल जाएगा। ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन के पास रह गए, तो ऑक्सीजन पे अभी भी नेगेटिव चार्ज है। अब नेगेटिव को अपन घुमा देते हैं, यहाँ से रेजोनेंस करेंगे, नेगेटिव सिंगल पे डबल रेजोनेंस होगा, तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। तो अगला इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर अपन किसका कर रहे हैं, फिनॉक्साइड आयन का रेजोनेंस स्ट्रक्चर अपन पढ़ रहे हैं आगे। तो फिनॉक्साइड में देखो फर्स्ट कंडीशन अगर समझ में आ गई तो बाकी वाली कंडीशंस बिल्कुल इजी है। और यहाँ अपन ने कहा यहाँ आ गया नेगेटिव चार्ज और सी और ओ के बीच में ये डबल बॉन्ड ओ और ये दो लोन पेयर एज it is वैसे के वैसे हैं। गया कौन है अंदर, रिंग के अंदर नेगेटिव चार्ज वाले दोनों इलेक्ट्रॉन अंदर गए, तो ऑक्सीजन पे अब आपको पॉजिटिव लिखने की ज़रूरत नहीं है।
अब यहाँ अपन डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड ये दोनों लिखेंगे। अब इनका रेजोनेंस करेंगे, फिर वही कंडीशन है, नेगेटिव सिंगल डबल नेगेटिव जाएगा बॉन्ड बनाने, ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ शिफ्ट हो जाएँगे। तो अपन बताएँगे यहाँ पे, अब यहाँ से नेगेटिव चार्ज यहाँ आ गया, डबल बॉन्ड यही है, और यहाँ ऑक्सीजन पे अभी भी कितने लोन पेयर हैं, दो लोन पेयर हैं। अब अपन कह रहे हैं ये वापस आगे शिफ्ट होगा तो ये इलेक्ट्रॉन और आगे शिफ्ट हो जाएँगे। तो नेक्स्ट कंडीशंस में अपन यहाँ पर ये नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स यहाँ आ जाएँगे, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो माइनस यहाँ आया, और ऑक्सीजन पे ये वापस दो लोन पेयर। और अगली कंडीशंस ये हो गई, वापस ये घूम घुमा के घर पे आ गए। तो जो घूमने का काम होने के बाद में वापस स्ट्रक्चर वही बन रहा है, इसी को अपन क्या बोलते हैं, रेजोनेंस बोलते हैं। घूम घुमा के वापस लौट के बुद्धू घर को आया, ये वाली कहावत याद रखनी है यहाँ पे। तो घूम घुमा के वापस वहीं पे आ गया, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है इसके फिनॉक्साइड आयन के। तो क्वेश्चन ये आया हुआ है, इंपॉर्टेंट इसलिए लगाया मैंने, क्वेश्चन ये आया हुआ है फिनॉल और फिनॉक्साइड के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दो, फिनॉल और फिनॉक्साइड में से कौन ज़्यादा स्टेबल है ये भी पूछा हुआ है, और फिनॉल का एसिडिक करेक्टर, फिनॉल क्यों एसिडिक करेक्टर शो करता है, ये इन तीनों का आंसर अपन ने इस क्वेश्चन के अंदर, इस टॉपिक के अंदर करवा रहे हैं। तो ये फिनॉक्साइड आयन का रेजोनेटिंग, लेकिन दोनों के स्ट्रक्चर में ये चीज़ डिफरेंस है, अपन ने दोनों का रेजोनेंस पढ़ा है, लेकिन ये देखो फिनॉल में मैंने ओ पे क्या चार्ज लगाया है, तीनों पे पॉजिटिव, लेकिन फिनॉक्साइड में कहीं पे भी पॉजिटिव नहीं है। ये नेगेटिव को ही अंदर घुमा रहे थे रिंग के अंदर, और फिनॉक्साइड की स्टेबिलिटी फिनॉल से भी ज़्यादा है। Phenoxide ion is more stable than phenol, इसका रीज़न भी अपन यहाँ बताएँगे। तो कुल मिला के आपको ये चीज़ समझ में आनी चाहिए कि भाई फिनॉल और फिनॉक्साइड में ज़्यादा स्टेबल कौन है और क्यों ये इनका एसिडिक करेक्टर शो होता है, और यहाँ इसका एसिडिक करेक्टर शो होने का रीजंस और ये अपन कहेंगे। तो इसकी कुछ लैंग्वेज बनाएँगे अपन। After the release of, after release of H plus ion from phenol, then it converted into, into phenoxide ion, oxide ion in the resonating structure of phenoxide, oxygen oxygen do not have positive charge, charge, then the resonating structure, resonating structure of phenoxide ion is stable. Phenoxide ion is stable. So phenol easily release H plus ion. तो फिनॉल जो है H plus ion release करने के बाद में कौन सा आयन बना, फिनॉक्साइड। और फिनॉक्साइड में ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज रह रहा है, नेगेटिव। नेगेटिव की स्टेबिलिटी ज़्यादा है और यहाँ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में कहीं पे भी पॉजिटिव चार्ज नहीं आया। देखो ये पॉजिटिव नेगेटिव का लफड़ा ये है कि हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव जितने भी एलिमेंट होते हैं, जैसे ऑक्सीजन है, फ्लोरीन है, नाइट्रोजन है, कोई भी है, तो हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव पे नेगेटिव चार्ज रहना स्टेबिलिटी करता है। लेकिन हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे पॉजिटिव चार्ज अगर आता है तो वो उसकी अनस्टेबिलिटी शो करता है। तो ऑक्सीजन पे अगर पॉजिटिव चार्ज आया तो वो अनस्टेबल है, और अनस्टेबल हुआ तो अपन कहते हैं फिनॉक्स, फिनॉल का जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा कम स्टेबल है, फिनॉक्साइड आयन के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से भी कम स्टेबल है। लेकिन फिनॉक्साइड आयन का रेजोनेंस जो है वो थोड़ा सा स्टेबल है, क्योंकि फिनॉक्साइड आयन में ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ रहा है, नेगेटिव, और ये नेगेटिव चार्ज इसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज करता है। इसके अलावा इनके रेजोनेंस में भी कहीं पे भी पॉजिटिव चार्ज नहीं आया, तो ये इसके रेजोनेंस को अपन स्टेबिलिटी को और इंक्रीज कर सकते हैं। तो H plus ion देने के बाद में जो फिनॉक्साइड आयन है वो ज़्यादा स्टेबल है किससे, फिनॉल से, और उसका रीज़न अपन यही लिखेंगे, in the phenoxide ion negative charge is present on the oxygen that is more stable, but in the resonating structure of phenol positive charge is present on the oxygen that decrease the stability of phenol.
तो ये इसकी स्टेबिलिटी को क्या करता है, डिक्रीज करता है। ये अपन ने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर करवा दिए फिनॉल के और फिनॉक्साइड आयन के। आ, काफ़ी बार क्वेश्चन आया हुआ है फिनॉक्साइड आयन और फिनॉल में से ज़्यादा एसिडिक कौन होगा या ज़्यादा स्टेबल कौन होगा, तो आपको फिनॉक्साइड आयन को लिखना है। Phenoxide ion is more stable than phenol. और ये इनके रेजोनेंस के बारे में भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है कि फिनॉल और फिनॉक्साइड आयन के रेजोनेंस स्ट्रक्चर अपन कैसे बनाएँगे, तो वो भी चीज़ अपन ने बता दिया कैसे इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर अपन को बनाना है। तो ये एसिडिक करेक्टर में अपन इतना बताते हैं। इसके बाद में इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन बनेंगे वो आगे अपन टॉपिक पे करते हैं। क्वेश्चन ये बन, बनेगा यहाँ पे in, uh, arrange, arrange these phenols, phenols with increasing, increasing their acidic strength, their acidic strength. Mm-hmm. Their acidic, A C E D I C, acidic strength. तो इन फिनॉल्स को आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में एसिडिक अरेंज के, एसिडिक के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। फिनॉल्स कौन-कौन से हैं, ये फिनॉल्स के ऑप्शन आपके पास दे रखे हैं। ये, कंपटीशन में भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो आपको ध्यान से इसको समझ लेना है। अगर अपन इन फिनॉल्स पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाएँ, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कौन से होते हैं, electron withdrawing group E W G, electron withdrawing group कौन कौन से होते हैं वो नाम बता देता हूँ मैं। एन ओ टू हो सकता है, साइनाइड हो सकता है या कार्बोक्सिलिक एसिड हो सकता है। ये सारे जो है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। इलेक्ट्रॉन को क्या कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं। तो ये नाइट्रो यहाँ लगाया है, इसके अलावा एक नाइट्रो अपन कहाँ पे लगा सकते हैं, ये मेटा पे लगा दिया नाइट्रो, और एक नाइट्रो अपन लगा सकते हैं यहाँ पे पैरा पे लगा देते हैं। तो ये नाइट्रो ग्रुप अगर लगा देते हैं यहाँ पे, तो इनका एसिडिक स्ट्रेंथ किसका ज़्यादा होगा किसका कम होगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो इनको अपन नंबर, नंबर लगा देते हैं, ए बी सी और डी लगा दिया, ए बी सी डी लगा दिया। अब आपको पूछेंगे इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर दो, ए बी सी डी का ऑर्डर क्या रहेगा। तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कौन कौन से हैं, नाइट्रो, साइनाइड और कार्बोक्सिलिक एसिड। ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग का काम होता है इलेक्ट्रॉन को खींचना, और अगर अपन इलेक्ट्रॉन खींचेंगे तो H plus ion ज़्यादा निकलेगा या कम निकलेगा, ये अपन को यहाँ समझना है। देखो जब भी अगर मैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाऊं यहाँ पे, थोड़ा सा ध्यान दे के समझ लेना इसको। ये मान लो यहाँ पे कहीं पे भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप डब्ल्यू जी लगा देता हूँ। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के नाम मैंने बता दिए, नाइट्रो, साइनाइड और कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर ये ग्रुप लगते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से खींच के जाएगा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के साथ, तो यहाँ ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या हो जाएगी, कम। अगर ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हो जाएगी तो ये यहाँ से कौन सा आयन इजीली रिलीज हो सकता है, H plus ion. अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाएँगे तो एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी। क्या चीज़ इंक्रीज होगी यहाँ पे, एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी। जब कौन से ग्रुप लगाएँ, इनमें से कोई भी एक ग्रुप लगाएँ तो एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ेगी, और कौन सा आयन इजीली यहाँ से रिलीज होगा, H plus ion release होगा। तो ये एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेगा। लेकिन अगर अपन ऑर्थो पे, मेटा पे और पैरा पे तीनों अलग-अलग कंडीशंस पे लगाएँ तो इन तीनों से क्या फ़ायदा होगा, ये अपन को समझना है। तो कुल मिला के एक चीज़ आपको याद रखनी है, अगर कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप फिनॉल पे लगाते हैं, ऑर्थो मेटा पैरा कहीं पे भी, तो वो एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेगा, मोर एसिडिक करेगा। लेकिन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप उल्टा लगाएँगे तो वो एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेगा। अब यहाँ चारों का कंपेयर करते हैं। सबसे पहला तो बात ये है कि सबसे कम एसिडिक ए ही होगा, क्योंकि नाइट्रो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे तो यहाँ ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हो जाएगी, और अगर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ऑक्सीजन पे कम होगी तो कौन सा आयन निकल जाएगा, H plus ion. यहाँ अगर नेगेटिव बढ़ता है तो वो H plus ion को वापस खींच लेगा, नेगेटिव अगर कम हो गया तो H plus ion को जाने देगा, नेगेटिव बढ़ेगा तो H plus ion वापस अट्रैक्ट रहेगा, इसके पास पकड़ के रखेगा ये। तो अपन कहते हैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग का काम है इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को डिक्रीज करना और इजीली H plus ion को रिलीज करना। तो यहाँ अपन तीनों का कंपेयर करते हैं, सबसे कम एसिडिक तो हो गया ए, ये तो फिक्स हो गया। अब ए से ज़्यादा कौन है, देखो तीनों का अलग-अलग काम है। अपन ने रेजोनेंस बताया था तो यहाँ बताया था ऑर्थो पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा रहते हैं और एक कहाँ रहता है, पैरा पे ज़्यादा रहते हैं। तो ऑर्थो और पैरा ये रहा, कौन कौन सा है? ऑर्थो ये वाला और पैरा ये वाले। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में जहाँ जहाँ ऑर्थो पैरा आ रहा है, जैसे ये रेजोनेंस है, यहाँ नेगेटिव आया, फिर यहाँ नेगेटिव आया, फिर यहाँ नेगेटिव आया, रेजोनेंस में पड़ा हुआ अपन है, नेगेटिव यहाँ यहाँ आते हैं, लेकिन यहाँ तो आया ही नहीं, मेटा पे तो आया ही नहीं नेगेटिव। अगर खींचने की ताकत, अगर विड्रॉइंग ग्रुप अपन मेटा पे लगाएँ या ऑर्थो पैरा पे लगाएँ तो यहाँ तो इलेक्ट्रॉन आया ही नहीं, तो यहाँ थोड़ा खींचने की पावर कम रहेगी। ऑर्थो और पैरा पे अगर कोई विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ होता तो वो इजीली इलेक्ट्रॉन को खींच लेता, इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर लेता, तो एसिडिक स्ट्रेंथ को और ज़्यादा इंक्रीज करता। लेकिन मेटा पे इसका कोई इफेक्ट हो ही नहीं रहा है, तो ए से ज़्यादा तो होगा, लेकिन ज़्यादा थोड़ा सा कौन हो सकता है? सी हो सकता है, क्योंकि इस पे रेजोनेंस का कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अगर यहाँ मेटा पे लगाएँ तो उसका रेजोनेंस में नेगेटिव यहाँ आना चाहिए, यहाँ आना चाहिए, लेकिन मेटा पे कोई नेगेटिव, अगर इलेक्ट्रॉन खींचना भी चाहेगा तो मेटा पे तो इलेक्ट्रॉन आ ही नहीं रहे रेजोनेंस में, तो खींचेगा क्या? थोड़ा बहुत कम करेगा तो थोड़ा सा एसिडिक स्ट्रेंथ और बढ़ जाएगी। लेकिन इससे ज़्यादा जो होगा वो किसका होगा? अपन लिखेंगे बी का और उसके बाद में लिखेंगे अपन डी का एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा। अब इन दोनों का क्वेश्चन आया हुआ है, ये board में भी आया हुआ है कि orthonitrophenol and paranitrophenol which is more acidic and why. तो रीजन में आपको ये ध्यान रखना है। देखो दोनों का रीजन मैं समझा देता हूँ ताकि आपके इस टाइप का क्वेश्चन बने तो कहीं पे दिमाग में ये कंफ्यूजन नहीं रहे। तो ये फिनॉल्स में ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल भी बना देता हूँ और पैरानाइट्रोफिनॉल भी बना देता हूँ। ये एन डबल बॉन्ड ओ और ये ओ, ये फिनॉल्स है ओ और एच। ये तो हो गया ऑर्थो वाला, और ये कौन सा हो गया? पैरानाइट्रोफिनॉल, और एन डबल बॉन्ड ओ और ओ, और यहाँ पर लगा हुआ है ओ एच। तो यहाँ देखो दोनों को समझने के लिए अपन ने दोनों का ओपन डायग्राम बनाया है ताकि ये चीज़ समझ में आ जाए। यहाँ दोनों हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, हालाँकि विड्रॉ तो ये भी कर रहा है, बराबर कर रहा है, और ये भी विड्रॉ कर रहा है, उल्टा पास में ज़्यादा है तो ज़्यादा विड्रॉ करना चाहिए, तो एसिडिक एच प्लस आयन ज़्यादा रिलीज होना है। लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम आ जाती है, नाइट्रो का जो ऑक्सीजन है और यहाँ पे भी ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन के बीच में फंस गया हाइड्रोजन। कौन फंस गया है? हाइड्रोजन। और ये हाइड्रोजन जो है वो कौन सी बॉन्डिंग बनाएगा यहाँ पे? एच प्लस हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो बनाएगा इससे हल्का सा एच प्लस आयन कम रिलीज होगा।
तो निकलेगा तो सही, H plus ion ज़्यादा निकलेंगे, लेकिन किसके कंपैरिजन में कम निकलेंगे? पैरानाइट्रोफिनॉल के कंपैरिजन में ये कम निकलेंगे। तो अपन कहते हैं orthonitrophenol is less acidic than paranitrophenol due to presence of intramolecular hydrogen bonding in orthonitrophenol. एक ही मॉलिक्यूल के अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है, तो इसका नाम लिख देता हूं मैं इंट्रामॉलिक्यूलर मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड। ये इस ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में बन रहा है। पैरानाइट्रोफिनॉल में इंट्रा नहीं बनेगा, इसमें इंटरमॉलिक्यूलर बन सकता है, लेकिन यहाँ इसका कोई ज़्यादा रोल नहीं है। तो इसमें जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है वो कौन सी हो रही है? इंटरमॉलिक्यूलर। और इसमें इंट्रा और इंट्रा वाला जो एसिडिक करेक्टर को कम करेगा, और यहाँ एसिडिक करेक्टर थोड़ा सा कम हो जाएगा, डी का सबसे ज़्यादा और उससे कम बी का, उससे भी कम सी का, और इससे ये इंक्रीजिंग ऑर्डर है इसका, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर है। एक क्वेश्चन और आ सकता है इस पे, आ, आपको इनको अरेंज करना है एसिडिक स्ट्रेंथ के इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में। तो अपन ऑप्शन देते हैं, ये वाला फिनॉल्स के अंदर ही है, इनको भी अरेंज कर सकते हैं क्या? ये ओ एच यहाँ लगा दिया सी एच थ्री, ये फिनॉल यहाँ ओ एच और सी एच थ्री जो है, अगर ये चीज़ ध्यान रखो सी एच थ्री या सी टू एच फाइव या ओ सी एच थ्री अगर आते हैं, इनको इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप बोलते हैं। Donating group, E W E D G, donate करने मतलब इलेक्ट्रॉन को धक्का देने वाले ग्रुप। यहाँ कुछ भी नहीं लगा हुआ है, यहाँ अपन लगा देते हैं ओ एच और सी एच थ्री, और फिर यहाँ पर पैरा पे लगा देते हैं ओ एच और ये सी एच थ्री। अपन ने चारों फिनॉल बना लिए। अब इनको ऑर्थोक्रिसोल बोलते हैं, इसको मेटाक्रिसोल और इसको पैराक्रिसोल, और ये नॉर्मल फिनॉल। इसका भी अपन मार्किंग कर देते हैं A B C D, A B C और डी, ये हो गया। अब आपको पूछेंगे ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करें। डोनेट का मतलब इलेक्ट्रॉन को धक्का दे। अब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अगर यहाँ लगाएंगे तो इलेक्ट्रॉन का धक्का ऑक्सीजन के पास जाएगा और यहाँ नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा। अगर मैं नेगेटिव चार्ज यहाँ बढ़ाऊंगा तो ये नेगेटिव किसको वापस खींचेगा, H plus ion को वापस खींच लेगा। तो जितना H plus ion निकलना चाहिए था वो अब नहीं निकलेगा। तो कुल मिला के H plus ion decrease हो जाएगा। अगर ये ग्रुप लगाएंगे तो एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। क्वेश्चन कभी कभार पूछ सकते हैं phenol and cresol which is more acidic, तो आपको आंसर लिखना phenol is more acidic than cresol.
तो क्रिसोल का क्यों एसिडिक करेक्टर कम हुआ? क्योंकि आपने यहाँ पे कौन सा ग्रुप लगा दिया? Electron donating group. Electron donating group का काम है कि ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को इंक्रीज करना। तो यहाँ अपन चारों के अंदर कंपेयर करेंगे तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो एसिडिक करेक्टर होगा वो होगा फिनॉल का। तो लिख देते हैं बी सबसे पहले। बी से कम कौन आएगा? अपन कहते हैं रेजोनेंस जब करते हैं ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन आता है तो ऑर्थो पे नेगेटिव आएगा तो वो ज़्यादा रिपेल करेगा, पैरा पे भी आएगा तो वो भी ज़्यादा करेगा, मेटा पे तो इस पर इफेक्ट हो ही नहीं रहा है। तो हालाँकि ये डोनेट तो करता है लेकिन ऑक्सीजन पे इतना ज़्यादा डेंसिटी इंक्रीज नहीं कर पाता। तो उसके बाद में अपन लिख सकते हैं सी। और अब इन दोनों में, इसमें और इसमें लगभग दोनों का सेम ही है, आप बराबर लिख सकते हो, लेकिन अपन फिर भी थोड़ा बहुत कंपैरिजन करेंगे तो उसमें अपन कहेंगे इसका एसिडिक स्ट्रेंथ कम आएगा थोड़ा सा। क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ हिंड्रेंस आ जाएगी। हिंड्रेंस समझने के लिए ये डायग्राम बनाऊंगा मैं। यहाँ ओ एच, यहाँ सी एच, एच और एच। तो यहाँ एच प्लस आयन थोड़ा सा कम निकलेगा, थोड़ा सा हिंड्रेंस आएगा, लेकिन दोनों का आप बराबर भी लिख सकते हो तो भी रॉन्ग नहीं होगा। लेकिन अपन कहेंगे सबसे कम हो जाएगा ये वाला और उससे थोड़ा सा कम हो जाए, नहीं सबसे कम ये वाला, उससे थोड़ा सा ज़्यादा ये वाला होगा। और ये क्या करता है, ये इलेक्ट्रॉन को धक्का भी ज़्यादा लगाएगा तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज और ज़्यादा हो जाएगा। तो अपन यहाँ लिखेंगे, उसके बाद आप लिख सकते हो डी, और सबसे कम आप लिख सकते हो यहाँ पे ए। तो ये इनका एसिडिक स्ट्रेंथ है, एसिडिक करेक्टर इंक्रीजिंग ऑर्डर में। अगर क्रिसोल की और फिनॉल का कंपैरिजन करेंगे तो cresol is less acidic than phenol due to electron donating group like methyl, ethyl and methoxy वगैरह। ये ग्रुप जब होते हैं तो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, जिससे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी यहाँ ऑक्सीजन पे बढ़ेगी और H plus ion को रिलीज ये कम करेंगे। तो आज की क्लास में अपन ने एसिडिक करेक्टर कंप्लीट करवाया, कैसे PHENOLS और दूसरे जो कंपाउंड होते हैं उनका एसिडिक करेक्टर कैसे अपन को कंपैरिजन करना है। तो आज की क्लास में बस इतना ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास में इसके आगे अपन कुछ रिएक्शंस करेंगे और उसके आगे कुछ टॉपिक करेंगे। Thank you for joining this class. Regular videos को वॉच कीजिए, पुराने वीडियोस को ज़्यादा ज़्यादा वॉच कीजिए क्योंकि बेसिक चीज़ें वहीं से निकल के आएगी आपके पास। Thank you for joining this class. Okay बच्चों।